मेरे प्रिय विद्यार्थियों, यह पद बहुत ही महत्वपूर्ण है और इस पद में करुण रस हमें देखने को मिलता है, क्योंकि जब उद्धव मथुरा से लौटते हैं तो वो कहते हैं गोपिकाओं से कि आप श्री कृष्ण भगवान को भूल जाइए। तो गोपिकाएं नाराज हो जाती हैं और उद्धव को खरी खोटी सुनाती हैं। तो बड़ा ही सजीव वर्णन हमें यहाँ देखने को मिलता है। हम करेंगे व्याख्या, इससे पहले हम थोड़ा इनके हिंदी के अर्थों को समझ लेते हैं। मन यानी कि होता है मन, भय यानी कि होना, दस बीस यानी कि दस बीस तो आप जानती होंगे, एक होतो, होतो का मतलब होता है होना, सो गयो, गयो मतलब चला गया, श्याम संग को अपराधे, अपराधे यानी कि पूजे, ईश यानी कि भगवान को, इंद्री शिथिल यानी कि रुक गई हैं, केशव बिन यानी कि भगवान कृष्ण के बिना, ज्यों जैसे देही शरीर के बिन यानी कि बिना, शीश यानी कि सिर, आशा लागी यानी कि आशा लगी रहना, रहत तन श्वासा तन में श्वासें हैं, जीवही कोटि बरीस, जीवही यानी कि जीभ के बीच में, ठीक है, अरे सॉरी यहाँ पर कोट बरीस यानी कि बत्तीस दांतों के बीच में जैसे जीभ रहती है। तुम तो सखा श्याम सुंदर के, सखा यानी कि मित्र, श्याम सुंदर यानी श्री कृष्ण भगवान, सकल जोग, सकल जोग यानी पूरे ब्रह्मांड के, ईश यानी कि भगवान, सूर हमारे नंद नंदन बिन, नंद नंदन यानी भगवान श्री कृष्ण, और नहीं जगदीश, जगदीश मतलब भगवान श्री कृष्ण स्वयं। ठीक है, चलिएगा हम करेंगे व्याख्या, सुनिएगा। उद्धव मन न भय दस बीस, जब यानी कि उद्धव मथुरा से लौटते हैं तो उद्धव समझते हैं कि गोपिकाएं बड़ी कष्ट में हैं, तो उद्धव भी जानबूझ के कह देते हैं उनसे कि श्री कृष्ण को भूल जाइए, श्री कृष्ण को भूल जाइए। तो वो कह रहे हैं, तो सखियां कह रही हैं कि उद्धव मन न भये दस बीस, कि हे उद्धव जी हमारे मन दस बीस नहीं है, हमारे मन दस बीस नहीं है उद्धव, एक हतो सो गौ श्याम संग, एक ही मन था उद्धव सो गयो श्याम संग, वो भी श्याम के साथ चला गया है, उस नटखट गोपाल के साथ चला गया है। को अब राधे ईश, अब किस भगवान को मैं पूजूं, एक हतो सो गौ श्याम संग, एक ही तो मन था वो श्याम के साथ चला गया है, को अब राधे ईस। और जानते हो उद्धव, इंद्री शिथिल भई केशव बिन, इंद्री शिथिल भई केशव बिन। और उद्धव, ये हमारी इंद्रियाँ हैं ना, ये रुक गई हैं केशव के बिना, श्री कृष्ण के बिना, भगवान श्री कृष्ण के बिना रुक गई हैं इंद्रियाँ, कोई काम ही नहीं कर रही हैं। ज्यों देहु बिन शीस, जिस तरीके से बिना सिर का शरीर, जैसे बिना सिर का शरीर होता है ना, उसी तरह ये इंद्रियाँ हो गई हैं। आशा लागी रहत तन श्वासा। और जानते हो उद्धव, इन शरीर में जो श्वासें हैं ना जी, इसलिए रह बची हैं क्योंकि इन्हें आशा लगी है, इन्हें आशा लगी है कि हमारे परमानंद माधव, हमारे कृष्ण, हमारे नटखट गोपाल आएँगे। आशा लागी रहत तन श्वासा। तो तन में ये श्वासें हैं, साँसें चल रही हैं ना, तो केवल इन्हें आशा लगी है, वरना श्वासें भी शरीर से निकल जाएँ। हम जानते हो कैसे रह रहे हैं। जीव ही कोटि बरीस, जैसे बत्तीस दांतों के बीच में जीव रहती है, वैसे ही हम रह रहे हैं। हमें लोक मर्यादा का ध्यान भी रखना है और अपने श्री कृष्ण भगवान से प्रेम को भी बनाए रखना है। हम तो, हमारी स्थिति तो बहुत ही कष्टमय है, हम शब्दों में नहीं बता सकते हैं उद्धव। और उद्धव, तुम तो सखा श्याम सुंदर की, और काय उद्धव, तुम तो श्याम सुंदर के सखा हो, मित्र हो तुम श्याम सुंदर के, भगवान श्री कृष्ण के तुम तो मित्र हो, और तुम ही ऐसा कह रहे हो कि भूल जाइए श्री कृष्ण को। तुम तो सखा श्याम सुंदर की, सकल जोग के ईश, जो संपूर्ण ब्रह्मांड के भगवान हैं, पालनहार हैं, तुम स्वयं उनके मित्र हो, वो हमसे कह रही हो कि भूल जाओ। तो सूरदास जी कह रहे हैं कि सूर्य हमारे नंद नंदन बिन, सखियाँ कह रही हैं, गोपिकाएँ कह रही हैं कि नंद नंदन बिन, यानी कि श्री कृष्ण भगवान के बिना और नहीं जगदीश, हमारा कोई प्रभु नहीं है, कोई हमारे भगवान नहीं है, कोई हमारा सखा नहीं है। इसको आप एक बार पढ़ लीजिएगा और जरूर लिख लें, आपसे बन जाएगा। छह नंबर आपके क्लियर हो जाएँगे। धन्यवाद।